Good morning students, welcome in the class 10th. As we all are know that we are watching our video of science 1 and standard 10. Uh, जैसे कि आप सब जानते हैं, हम देख रहे हैं हमारा chapter number 4, that is effects of electric current, ठीक है, जिसका आज हम लोग आखिरी भाग देखने जा रहे हैं बेटा, जिसका नाम है Electric Generator. ओके, तो देखिए Electric Generator के बिफोर लास्ट वीडियो में आप लोग को पता होगा हमने alternating current and direct current देखा था, एसी और डीसी के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त की हुई है। आज हम लोग देखने जा रहे हैं हमारा, अ, लास्ट टॉपिक Electric Generator. तो Electric Generator के बारे में आप सब लोग जानते हैं कि हम लोग, अ, बहुत बार हमारी इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद जनरेटर का यूज़ करते हैं, है ना, जो, अ, इलेक्ट्रिक पर, अ, इन्वर्टर के रूप में भी काम करता है, है ना। तो ऐसा Electric Generator आज हम लोग सीखने वाले हैं, उसका कंस्ट्रक्शन हम लोग ओवरऑल देखने वाले हैं कि ये Electric Generator वर्क कैसे करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को बोला गया बेटा, मैं पढ़ के बताता हूँ कि we have seen the experiment based on electromagnetic induction. मतलब इसके पूर्व हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के आधार पर कुछ एक्सपेरिमेंट देखे हुए हैं और the current produce in this experiment was of very small magnitude, और इसमें जो करंट प्रोड्यूस होता है वो सबसे कम मात्रा में होता है, उसका मैग्नीट्यूड भी कम होता है। तो but the same principle can be can be harness for the use of mankind to produce large current. परंतु यदि हम लोग मानव के उपयोग के लिए यही प्रयोग को लार्ज करंट क्रिएट करने के लिए यूज़ करें तो हम लोग इस प्रिंसिपल का उपयोग कर सकते हैं। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में करंट का, अ, उत्पादन करने के लिए, निर्मित करने के लिए हमको इस एक्सपेरिमेंट का यूज़ हो सकता है। तो here mechanical energy use to rotate the current carrying coil in a magnetic field around an axle, thereby producing electricity. तो यहाँ पे जो आज हम लोग वीडियो देखने वाले हैं, इस वीडियो में आप लोग को एक मैग्नेटिक फील्ड और करंट कैरिंग कॉइल के द्वारा मैकेनिकल एनर्जी क्रिएट करके, अ, इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट की जा सकती है एक्सल में। जैसे आपको पता होगा स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने एक दो वीडियो पहले आप लोगों को मैंने, अ, इलेक्ट्रिक मोटर के बारे में जानकारी बताई थी, याद है आपको? इलेक्ट्रिक मोटर में हमने एक एक्सेल देखा था, ब्रशेस देखे थे और हॉर्सशू मैग्नेट देखा था, याद है आपको? और उसी हॉर्सशू मैग्नेट के, अ, अंदर जो कॉइल हमने कनेक्ट की हुई थी, अ, सर, इलेक्ट्रिक कनेक्शन से, है ना, याद है आपको? अ, देखिए ये मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, ये आकृति हमने देखी हुई है, इस आकृति में आप लोगों को मैंने इलेक्ट्रिक मोटर का कंस्ट्रक्शन बताया था। ये एक्सेल था, इस तरह से कॉइल हमने कनेक्ट की हुई थी, इलेक्ट्रिक कनेक्शन हमने यहाँ पे दिया हुआ था, बैटरी का कनेक्शन है, प्लग की यहाँ पे कनेक्टेड है, ठीक है। डीसी सप्लाई यहाँ पे हमने किया हुआ था और नॉर्थ और साउथ ये हॉर्सशू मैग्नेट के दो पोल इस तरह से कनेक्ट किए हुए थे, ठीक है। तो इसमें हमने फ्लेमिंग्स का जो रूल यूज़ किया था वो कौन सा था बेटा? फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल हमने यूज़ किया हुआ था, है ना। आज हम लोग इसी तरह का कंस्ट्रक्शन देखेंगे जिसमें हम लोग फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल देखने वाले हैं और इस आकृति में भी आप लोग थोड़ा सा बदलाव देखेंगे students. So let's start this electric generator in figure number 4.20। देखिए स्टूडेंट, पेज नंबर 60 पर आपकी फिगर यहाँ पे ड्रॉ की हुई है। ये फिगर भी लगभग इलेक्ट्रिक मोटर के समान ही है, परंतु यहाँ में थोड़ा सा बदलाव है। यहाँ पे आप लोग को ये दो सेपरेट नॉर्थ और साउथ वाले दो सेपरेट मैग्नेट्स यहाँ पे दिए गए हैं और यहाँ पे बीच में सेम कॉइल हमने यूज़ की हुई है, परंतु ये जो एक्सल है, एक्सल पे यहाँ पे जो, अ, जो स्प्लिट रिंग्स हमने ली हुई थी, है ना, यहाँ पे एक आधी रिंग थी, यहाँ पे आधी रिंग थी, ये न लेते हुए हमने एक कंडक्टिंग पूरी कवर अप एक रिंग ली हुई है, ठीक है, और दूसरी एक रिंग यहाँ पे ली हुई है बेटा हमने। देखिए दो रिंग हमने कनेक्ट किए हुए हैं, एक रिंग का डायरेक्ट कनेक्शन जो है गैल्वानोमीटर से हमने यहाँ पे दूसरे रिंग को दिया हुआ है। देख रहे हैं आप लोग, समझ में आ रहा है आप लोग को? यहाँ पे स्प्लिट रिंग ना लेते हुए, आधी कटी हुई ना लेते हुए सेपरेट दो रिंग हमने ली हुई है और इन दोनों का कनेक्शन हमने यहाँ पे दो ब्रशेस को दिए बेटा, बी वन और बी टू। बी वन जो ब्रश है वो ए से कनेक्टेड है और बी टू जो ब्रश है वो डी से कनेक्टेड है कॉइल के, ठीक है। इस तरह से ये कॉइल घूम रही है बेटा, इसमें करंट फ्लो हो रहा है। तो ये करंट जो फ्लो हो रहा है वो किस तरह से हो रहा है, एक्सेल किस तरह से घूम रहा है, इसके बारे में विस्तृत चर्चा आज हम लोग ज़रूर करेंगे। और इन दोनों मैग्नेट के बीच में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रही है, जहां पे आप लोग को फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल यूज़ करना है। तो देखते हैं इसमें जो कंस्ट्रक्शन पार्ट है, मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि कंस्ट्रक्शन पार्ट में आप लोग को दिया क्या है। तो इसमें figure number 4.20 show the copper wire coil ABCD, मतलब एक एबीसीडी कॉइल हमने यहाँ पे ली हुई है कॉपर की, kept between two poles pieces of a magnet, मतलब एक दो मैग्नेट के पीसेस के बीच मध्य में हमने इस कॉइल को लिया हुआ है। The two ends of the coil are connected to the conducting rings R one and R two, और ये दोनों एंड्स के जो भी कॉइल है, ए का जो कनेक्शन है वो हमने are to को दिया है और डी का जो कॉइल का दूसरा कनेक्शन है हमने are to को, are to को दिया है, ए का कनेक्शन आर वन को दिया है।
वाया कार्बन ब्रशेस, मतलब बी वन और बी टू ब्रशेस का कनेक्शन हमने इसको दिया हुआ है। Both the rings are fix to the axle, और दोनों रिंग्स हमने इस तरह से फिक्स किए हुए हैं कि वो एक्सेल को कनेक्टेड है। But there is a resistive coating in between the ring and the axle. मतलब इसमें ये बोला गया बेटा कि रिंग और एक्सेल इन दोनों के बीच में एक रेजिस्टिव कोटिंग कनेक्ट की हुई है। <coughs> The axle is rotated with the help of a machine from outside. अब यहाँ पे एक थोड़ा सा, एक छोटा सा यहाँ पे एक ये वाला जो सेंटेंस है ना, ये कंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। ये कंस्ट्रक्शन सेंटेंस जो है ना वो थोड़ी देर बाद होना चाहिए था, लेकिन बीच में ही इसको दिया हुआ है। तो because of this the coil A B C D start rotating, मतलब इसमें बोला गया है कि उस एक्सेल को बाहर किसी मशीन द्वारा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके घुमा दिया जाए तो वो क्या होता है, घूमना शुरू कर देता है। The stationary carbon brushes B one and B two are connected to a galvanometer. देखिए कंस्ट्रक्शन पार्ट दोबारा यही से स्टार्ट हो गया है। इसमें आपको बोला गया है कि बी वन और बी टू ये दो जो ब्रशेस थे वो आप लोग को, ये दो बी वन और बी टू ये दोनों ब्रशेस जो हैं हमको कनेक्ट करने हैं बेटा गैल्वेनोमीटर से, जैसे कि आप लोग फिगर में देख पा रहे हैं। We show the direction of current in the circuit, और ये जो डायरेक्शन ऑफ करंट है जो कि आकृति में आप लोग को यहाँ पे दी गई है, direction of current in the circuit from A to B to C to D, और से लेकर फिर बी टू से लेकर गैल्वेनोमीटर से ये करंट बी वन में जाकर इस तरह से फ्लो हो रहा है। समझ में आ रहा है आप लोग को ये करंट किस तरह से फ्लो हो रहा है, और यहाँ पे डायरेक्शन भी दी गई है बेटा करंट की, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को इसी के बारे में बताया गया है। तो अपॉन रोटेटिंग द एक्सल, मतलब ये एक्सल बाहर किसी मशीन द्वारा रोटेट करने पर the branch A B goes up and branch C D goes down, मतलब इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है ए से बी होगा और फिर बी से सी और सी से डी होगा, और सी से डी यानी कि, आ, डाउनवर्ड एरो आप लोग को दिखाई देगा और ए से बी यानी कि अपवर्ड एरो आप लोग को दिखाई देगा। That is the coil A B C D rotate clockwise. और इसी का मतलब ये होगा कि ए बी सी डी ये जो कॉइल है वो आप लोग को, आ, क्लॉकवाइज रोटेट होते हुए आप लोग को दिखाई देगी बेटा, ठीक है। क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी के सुई के अनुसार घूमेगी, ठीक है। इनका रोटेशन यहाँ पे बताया गया है। ये रोटेशन मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि ये रोटेशन किस तरह से यहाँ पे दिया गया है। देखिए बेटा आपके सामने यहाँ पे आकृति है। ये रोटेशन जो है वो ए से लेकर बी से लेकर सी से लेकर डी तक, फिर B one B two brush से लेकर गैल्वेनोमीटर में वापस बी वन में आकर इस तरह से ये रोटेट होता है। तो according to Fleming's right hand rule electric current is produce on the branches A B and C D in the direction. मतलब इसका मतलब होता है कि फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल के अनुसार Electric Current जो है वो ये इन्हीं ब्रांचेस में जनरेट होता है, प्रोड्यूस होता है ए बी से लेकर सी डी में। तो डायरेक्शन जो होती है करंट की वो ए से बी और सी से डी होती है बेटा। Thus the current flows in the direction A, A to B, B to C, C to D as shown in shown by arrow in the figure. जैसे कि आप लोग को एरो से यहाँ पे दर्शाया गया है उसी तरह ये करंट फ्लो हो रहा है। तो देखिए बेटा ये करंट कब फ्लो हो रहा है ये बात मैं आप लोग को यहीं पे बता देता हूँ, थोड़ा सा रोक कर कि ये ए बी सी और डी ये जो करंट है वो हाफ ऑफ रोटेशन, मतलब इसका अर्ध रोटेशन में ही ये इस तरह का फ्लो ऑफ करंट यहाँ पे आप लोग को शो करेगा। मतलब ए से बी, बी से सी, सी से डी, ठीक है, इस तरह का अर्ध रोटेशन में ये करंट फ्लो करेगा। बाकी आधे रोटेशन में ये जो करंट है वो उल्टा हो जाता है बेटा, means from D to C, C to B, B to A and from A to again B1 से लेकर ये गैल्वेनोमीटर से B2 होकर इस D में ये आधा अपना रोटेशन कंप्लीट करता है। ये समझ में आ रहा है? आधा rotation from A B C D और आधा rotation from D C B A, ठीक है। इसी के बारे में आप लोग को यहाँ पे बताया गया। In the external circuit the current flows from B two to B one. यदि हम लोग एक्सटर्नल सर्किट इसको कनेक्ट करें तो उसका जो करंट फ्लो होगा वो कैसे होगा बेटा, बी टू से होगा बी वन में थ्रू द गैल्वेनोमीटर। मतलब ये देखिए, ये पहले ही रोटेशन के बारे में बता रहा है, जैसे कि ए से लेकर बी, बी से लेकर सी, सी से लेकर डी और डी से वापस आकर बी टू से बी वन होते हुए जाएगा, लेकिन बी टू बीच में गैल्वेनोमीटर और फिर बी वन इस तरह से होते हुए जाएगा। अब देखिए यहाँ पे मैं कुछ यहाँ पे पोर्शन को अंडरलाइन किया मैंने। If instead of one loop coil a coil consisting of several turns is used, the current of magnitude several time flows. यदि इसका कंस्ट्रक्शन तो एक, एक जैसा ही है, जैसे मैंने अभी बताया कि आधे रोटेशन में ए बी सी डी घूमेगा और आधे रोटेशन में वो C D B A current flow होता है। परंतु यदि एक कॉइल से ज़्यादा दो चार तीन, उम, अ, दो चार दस या पंद्रह कॉइल हमने यहाँ पे, अ, वाइंडिंग रूप में सोलेनाइड फॉर्म में अगर लगाए हुए हैं तो इसमें बहुत सारे सेवरल टर्न्स, अ, ऑफ करंट इसमें जनरेट होगा और वो ज़्यादा मात्रा में फ्लो भी होगा, several time flow the current of magnitude. अब देखिए बेटा आफ्टर हाफ रोटेशन, अब देखिए दोबारा हम लोग हमारे डायग्राम के ऊपर आते हैं। इसमें क्या हुआ है कि इसमें बीच-बीच में जो इंपॉर्टेंट पार्ट जो आखिरी में लिखकर बताना चाहिए वो यहाँ पे बीच में ही डाला गया है। ये जो है ये, ये यहाँ पे इफ से लेकर sentence, uh, several times of flows यहाँ तक ये जो सेंटेंस है वो आखिरी में होना चाहिए था, क्योंकि ये पोर्शन हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है। हाफ रोटेशन अभी हम लोग देखने के बाकी है। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि after half rotation the branch A B takes the place of branch C D, मतलब आधे रोटेशन के बाद जो ए बी की जगह है वो सी डी ले लेता है और जो सी डी की जगह है वो ए बी ले लेता है। इसका मतलब क्या है बेटा कि ये जो एरो है, ये जो एरो है ये डाउनवर्ड एरो, यहाँ, यहाँ पे अपवर्ड एरो है, ये डाउनवर्ड एरो, ये डाउनवर्ड एरो <clears throat> यहाँ, ये अपवर्ड एरो है यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी ये डाउनवर्ड एरो यहाँ पे आ जाएगा और ये यहाँ पे जो, आ, यहाँ से ये अपवर्ड एरो यहाँ चला जाएगा, मतलब यहाँ पे सी डी ए बी के जगह पे आ जाता है और ए बी जो है वो सी डी की जगह पे आ जाता है। मतलब इसका फ्लो जो है ना बेटा वो उल्टा हो जाता है। देखिए इस पेन से मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि ये जो ये एरो है यहाँ पे आ जाने के बाद करंट इस दिशा में फ्लो होकर ये एरो यहाँ पे आ जाने के बाद ये अपवर्ड डायरेक्शन में उल्टे दिशा में घूमना चालू हो जाता है। देखिए इसी का यही मतलब है, after half rotation the branch A B take the place of branch C D and the branch C D take the position of branch A B, therefore the induce current goes as. इसीलिए इसमें जो प्रेरित विद्युत धारा होती है, induce current created by the magnetic field, magnetic field द्वारा जो उत्पन्न हुआ हो, आ, हुआ जो दूसरा इंड्यूस करंट होता है वो उल्टी दिशा में घूमना शुरू हो जाता है बेटा। वो घूमता है डी सी बी ए के डायरेक्शन में, from D C D to C, C to B, B to A. But branch B A, अब देखिए बेटा इसमें आप लोग को थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन पार्ट दिया गया है, ये जो पैरा है ना लास्ट में, अम, इसमें बताया गया है कि but the branch B A is always in contact with the branch B one. ये जो बी ए है, अ, देखिए मैं थोड़ा सा आकृति को आप लोग को दिखाना चाहूँगा। बी ए जो है वो बी वन ये, अ, ब्रश के कांटेक्ट में ही रहेगा और डी सी जो है वो, अ, बी टू ब्रश के कांटेक्ट में ही रहेगा। Hence in the external circuit current flows from B one to B two, और इसी वजह से ये जब current D C B A की तरफ घूमता है तो बी वन से ये करंट मूव होता हुआ गैल्वेनोमीटर से घूम जाता हुआ बी टू में जाता है। देखिए बेटा B one G B two और फिर दोबारा डी सी बी ए, इस तरह से वो उल्टा रोटेशन फॉलो करता है। That is opposite to the previous half rotation, जिस, जिस जो कि विरुद्ध होगा बेटा पहले हाफ रोटेशन से। पहला रोटेशन क्या था, ए बी सी डी, फिर बी टू जी और बी वन, है ना, यहाँ पे आके एक रोटेशन कंप्लीट हो गया। लेकिन जब उल्टा रोटेशन हुआ तो वो कैसा हुआ, D C B A B one G B two पे ये खत्म हुआ। तो इस तरह से दो अलग-अलग रोटेशन होंगे और एक साथ आधे आधे होंगे। तो this repeats after every half rotation and alternating current is produced. और इस वजह से ही आधे रोटेशन होने के बाद अल्टरनेटिंग करंट अपने आप प्रोड्यूस होता जाता है। और इसके रिस्पॉन्सिबल, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन था, कौन फैक्टर है बेटा, ये मैग्नेटिक फील्ड। मीन्स इसके अंदर जो magnetic lines of force create होता है उसी वजह से वो हाफ रोटेशन AC generator में क्रिएट होने में उसकी मदद करता है। इसी को this is called as an AC generator. इसी को हम लोग क्या कहेंगे, AC generator कहेंगे बेटा। आ, तो ये जो पोर्शन आज मैंने आप लोग को समझा के बताया है ये आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा, लेकिन इसमें आप लोग और एक बार इसको पढ़ के देखिए, क्योंकि Electric Generator और इलेक्ट्रिक मोटर ये दोनों अलग-अलग हैं, तो आकृति से आप लोग को इसको समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं जाएगी। अब हम लोग चलते हैं हमारे अगले भाग की तरफ जो कि आखिरी भाग है, what will be required to make a DC generator. मतलब यदि हम लोग को कोई DC generator बनाना है तो उसमें हम लोग को कौन-कौन सी चीज़ें लगेंगी। तो DC generator मतलब देखिए बेटा, पिछले वीडियो में मैंने एसी और डीसी दोनों चीज़ें आप लोग को समझाई है। एसी यानी कि अल्टरनेटिंग करंट होता है जो कि दूर तक लिया लेकर जाया जा सकता है, लेकिन डीसी जो होता है वो डायरेक्ट करंट होता है।
वो बैटरी तक ही सीमित होता है और डीसी के आधार पर ही हमने इलेक्ट्रिक मोटर का कंस्ट्रक्शन देखा हुआ है, है ना। तो उसी तरह DC generator का भी कंस्ट्रक्शन हम लोग को देखना है। तो इसमें क्या बोला है मैं पढ़, पढ़ के बताता हूँ। The DC does not change the direction in the electrical circuit, in the external circuit. मतलब देखिए बेटा, इसके एक्सटर्नल सर्किट में जो डायरेक्शन चेंज हो रही थी, आ, मतलब देखिए मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको, ये देखिए एक्सटर्नल सर्किट में इसकी जो डायरेक्शन है वो डीसीबीएम में बदल गई थी Electric Generator की, एसी Electric Generator की। लेकिन डीसी में ये डायरेक्शन बदलती नहीं, वो एक ही डायरेक्शन में घूमेगी। मतलब ए बी सी डी से घूम रहा है ना करंट, वो एक ही डायरेक्शन में हाफ रोटेशन कंप्लीट करेगा। तो to achieve this a split ring is fix on the axle like a split ring use in electric motor. जैसे आप लोग को पता होगा बेटा, पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को, अ, इलेक्ट्रिक मोटर के बारे में जानकारी बताई, उसमें हमने स्प्लिट रिंग ली हुई थी, आधी कटी हुई यहाँ से आधी और यहाँ से दूसरी आधी, और इसी का कनेक्शन फिर बी टू से जोड़ा हुआ था। तो ये रिंग अगर कनेक्ट की जाए इलेक्ट्रिक मोटर Electric Generator में दो रिंग ना लेते हुए, तो इसमें क्या होगा बेटा, एक ही डायरेक्शन में फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे होंगी, इलेक्ट्रिक करंट इसे एक ही डायरेक्शन में फ्लो होगा और DC generator चलने लगेगा। तो इसका मतलब क्या बोल रहे हैं ये देखिए, because of this arrangement the branch of the coil going upward. मतलब इसमें क्या होगा बेटा, अ, मैंने यहाँ पे एक आकृति बनाई हुई है, मैं दिखाना चाहूँगा आपको। आ, तो स्टूडेंट्स आप देख पा रहे हैं ये DC generator की एक डायग्राम है। इसमें मैंने सेम कंस्ट्रक्शन किया हुआ है as compare to electric motor. Electric motor के जैसा ही कंस्ट्रक्शन है। नॉर्थ और साउथ पोल हमने लिया हुआ है, सेपरेट दो मैग्नेट है, इनके बीच में एक कॉइल हमने यहाँ पे कनेक्ट की हुई है। दोनों का कनेक्शन, अ, बी वन और बी टू ब्रश को है, इनके बीच में एक एक्सल हमने लिया हुआ है। दोनों का, अ, स्प्लिट रिंग्स को कनेक्ट किया गया भाग यहाँ पे दिख रहा है आप लोग को, आधे कटे हुए दो रिंग हैं यहाँ पे जो जुड़े हुए हैं एक साथ, और दोनों, अ, इस तरह से जुड़े हुए हैं कि वो एक्सेल को पकड़ कर हैं। और बी वन का जो एक टर्मिनल है वो बल्ब को दिया, बी टू का दूसरा टर्मिनल बल्ब को दिया है। जैसे ही इसमें से करंट फ्लो होता है वैसे ही ये बल्ब ग्लो होना शुरू हो जाता है बेटा। देखिए अगर यहाँ पे आप लोग को सप्लाई देना है तो बैटरी का एक सप्लाई हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ताकि यहाँ पे जो करंट है वो आराम से इसमें फ्लो हो जाए, ताकि बल्ब जलने लगे। तो ये है बेटा DC generator. तो DC generator में इसी तरह से कंस्ट्रक्शन आप लोग को करना है ताकि ए से लेकर बी और बी से लेकर सी और डी ये आधे आधे रोटेशन में एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो हो जाए और ये जनरेट होने लग जाए। देखिए इसी में आप लोग को यही बताया गया है। तो to achieve this a split ring is fix on the axle like a split ring use in electric motor. Because of this arrangement the branch of the coil going upward Is always in contact with one brush and the brush going downward is always in contact with the other brush. मतलब ये जो एरो अपवर्ड जा रहा है वो ब्रश बी वन के कांटेक्ट में है और ये जो एरो डाउनवर्ड जा रहा है वो ब्रश बी टू के कांटेक्ट में होगा। Hence the current flows in one direction in the external circuit, और इसी वजह से जो करंट होगा वो एक्सटर्नल सर्किट में एक ही डायरेक्शन में घूमेगा। This is why this generator is called a DC generator, और इसी वजह से इसको DC generator कहते हैं बेटा। अब देखिए, draw the diagram of a DC generator, then explain as, uh, uh, as how the DC current is obtained. देखिए इसमें DC generator की डायग्राम आपको ड्रॉ करने के लिए बोली गई है। तो जैसे कि मैंने आप लोग को यहाँ पे ये डायग्राम ड्रॉ करके बताई हुई है, इसी तरह से इसको आपको ड्रॉ करना है बेटा। हाँ, ठीक है। यहाँ पे धुरी और ये जो कुंडली मैंने लिखी है ये हिंदी मीडियम वालों के लिए लिखी हुई है, ठीक है। लेकिन आप लोग एक्सेल और कॉइल से भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बस आप लोग को ये समझना है कि आर वन are to क्या है, आ, दो, आ, स्प्लिट रिंग्स हैं, और बी वन बी टू क्या है बेटा, दो ब्रशेस हैं, ठीक है। तो और इस तरह से एरो आप लोग को इसमें शो करने होंगे कि जो कि DC generator की डायग्राम लगे। और इसका कंस्ट्रक्शन और इसका करंट किस तरह से ऑब्टेन होता है ये मैंने आप लोग को तो बता ही दिया है। तो आशा करता हूँ ये जो वीडियो है ये आप लोग को पसंद आया है स्टूडेंट। अगले वीडियो में आप लोग, अ, अगले नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके क्वेश्चन आंसर आप लोग को बताना चाहूँगा, और then हम लोग अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तब तक जितना पोर्शन अपना हुआ है वो सब आप लोग रीड करते रहिए, अ, और लर्न करिए, और सबसे इम्पोर्टेंट अपना खुद का ख्याल रखिए। Thank you class, take care, bye.